जय हिंद साथियों, सरकारी नौकरी यूट्यूब चैनल के ऊपर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं एक नई सीरीज लेके आया हूँ जिसमें मैं बात करने वाला हूँ भारत के जितने भी राज्य हैं ना, उनकी राजधानी कौन-कौन सी है, इसको मैं याद करवाऊंगा आपको। मतलब आपको मैं इस ऐसी ट्रिक बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट मात्र पाँच से दस मिनट में आप भारत के जितने भी राज्य हैं उनकी जितनी भी कैपिटल है, जो जो कैपिटल है उन सभी को आप बहुत ही आसानी से याद कर लोगे। आपका जो कंफ्यूजन है वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट दूर हो जाएगा। कभी भी किसी भी एग्जाम में भारत के राज्य और उनकी कैपिटल से संबंधित यदि क्वेश्चन आएगा तो आप उस क्वेश्चन को किसी भी हाल में गलत नहीं करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से यदि आप ट्रिक के माध्यम से जीके को बहुत गजब तरीके से स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, जिन पॉइंटों में आप कंफ्यूज रहते हो उनको बहुत ही गजब तरीके से क्लियर करना चाहते हो, तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप किसी टॉपिक में कंफ्यूज रहते हो, आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर ट्रिक वाला वीडियो बनाऊं, तो प्लीज़ कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे आपको, ट्रिक पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना। साथ ही साथ ये जो सरकारी नौकरी यूट्यूब चैनल है, इसका सबसे बड़ा टारगेट है आपको सरकारी नौकरी लगवाना। मतलब पूरे भारत में यदि कहीं भी कोई भी सरकारी नौकरी के संबंध में नोटिफिकेशन निकलता है तो उससे सबसे पहले अपडेट करना। तो चलो अब हम, ये भारत का मानचित्र है और इसमें सारे के सारे भारत के राज्य कवर हो रहे हैं। अब हम शुरू करते हैं इनकी राजधानी याद करना, ठीक है। मैं यहाँ पर टोटल चार ट्रिक आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ और उन चार ट्रिकों के माध्यम से भारत की सारी की सारी राजधानियों को आप बहुत ही गजब तरीके से याद कर लेंगे। <coughs> तो आपको केवल चार ट्रिक याद करनी है, जिसमें सबसे पहली ट्रिक है जैसे ही कीर्ति आई और मेघा से नाक टच करवाई। बहुत गजब की है कि जैसे ही कीर्ति आई और मेघा से नाक टच करवाई, पहली ट्रिक। अब यहाँ पर कौन-कौन से राज्य कवर हो रहे हैं ये मैं यहाँ पर समझाता हूँ आपको। देखो हम इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेते हैं जिससे कि पूरा पूरा अच्छे से दिख जाए। <clears throat> अब यहाँ पर एक एक लेते हैं हम। जैसे, जैसे में जे का मतलब होता है जम्मू कश्मीर, ठीक है, से का मतलब होता है श्रीनगर। देखो जम्मू कश्मीर की दो कैपिटल है, एक है श्रीनगर, एक है जम्मू। जम्मू है जो इसकी, अ, समर की कैपिटल है और जो श्रीनगर है वो इसकी विंटर कैपिटल है। तो जे का मतलब है जम-, जम्मू कश्मीर और से का मतलब है श्रीनगर। फिर हम बात करते हैं कीर्ति। यहाँ पर कीर्ति शब्द है, कीर्ति में की का मतलब है केरल और ती का मतलब है तिरुवनंतपुरम, ठीक है। तो केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम है। की का मतलब केरल, ती का मतलब तिरुवनंतपुरम।
फिर हम बढ़ते हैं आगे की ओर। आगे लिखा हुआ है आई, आई। अब देखो यहाँ पर दो शब्द हैं, आ, आ का मतलब है अरुणाचल प्रदेश और ई का मतलब है ईटानगर। मतलब अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर है। फिर हम आते हैं मेघा से। मेघा से, मेघा का मतलब है मेघालय, से का मतलब है शिलांग। मेघालय की कैपिटल शिलांग। फिर हम आते हैं नाक पर। नाक, नाक का मतलब है नागालैंड, के का, कै का मतलब है कोहिम। नागालैंड की कैपिटल है कोहिम। टच, टच, अब ये एक इंग्लिश का शब्द है यहाँ पर। टच, टी का मतलब है तमिलनाडु और चे का मतलब है चेन्नई। क्या? टी का मतलब है तमिलनाडु, चे का मतलब है चेन्नई। तो यहाँ पर ये आपको क्लियर हो गया होगा कि जैसे ही कीर्ति आई और मेगा से नाक टच करवाई। जैसे, जैसे में दो शब्द हैं, पहला है जे का, जे का मतलब है जम्मू कश्मीर जिसकी राजधानी श्रीनगर है। जम्मू कश्मीर की दो राजधानी है, समर कैपिटल का नाम है जम्मू और विंटर कैपिटल का नाम है श्रीनगर। फिर आता है कीर्ति। कीर्ति में दो शब्द छुपे हुए हैं, की का मतलब है केरल और ती का मतलब है तिरुवनंतपुरम। फिर आता है आई शब्द। आई में दो शब्द छुपे हुए हैं, आ का मतलब है अरुणाचल प्रदेश और ई का मतलब है ईटानगर। फिर आता है मेगा से। मेगा से में दो शब्द छुपे हुए हैं, मेगा का मतलब है मेघालय, से का मतलब है शिलांग। और नाक में दो शब्द छुपे हुए हैं, ना का मतलब है नागालैंड और क्या का मतलब है कोहिम। और टच में दो शब्द छुपे हुए हैं, टे का टे, टे तमिलनाडु और चे का मतलब चेन्नई। तो ये सारे के सारे राज्य और इनकी कैपिटल आपको अच्छे से याद कर ली, हो, हो गई होंगी। केवल आपको एक ट्रिक याद करनी है कि जैसे ही कीर्ति आई और मेगा से नाक टच करवाई। फिर हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और दूसरी ट्रिक पर चलते हैं। यहाँ पर मैंने दूसरी ट्रिक लिख रखी है, मामू मियाँ राजा गोपी का बाप अमर आधा गूंगा है। दोबारा से रिपीट करो इस शब्द को, आप बार बार याद करो, इन चारों को अच्छे से दो तीन बार याद कर लोगे बिल्कुल दिमाग में सेट हो जाएगी सारी की सारी। मामू मियाँ राजा गोपी का बाप अमर आधा गूंगा है। दोबारा से मैं रिपीट कर रहा हूं, मामू मियाँ राजा गोपी का बाप अमर आधा गूंगा है। अब हम सबसे पहले मामू शब्द को कवर करते हैं। मामू में माँ का मतलब है महाराष्ट्र और मू का मतलब है मुंबई। फिर आता है मियाँ। मियाँ में मी का मतलब है मिजोरम, आ का मतलब है आइजोल। मतलब मियाँ, मी मिजोरम, इसकी कैपिटल है आ आइजोल।
फिर हम चलते हैं राजा, रा, राजा में रा का मतलब है राजस्थान, जा का मतलब है जयपुर, राजस्थान की कैपिटल जयपुर। फिर हम कवर करते हैं गोपी, गो, गो का मतलब गोवा, पी का मतलब पणजी, गोवा की कैपिटल है पणजी। फिर हम कवर करते हैं बाप को, बा, बा का मतलब है बिहार, पे, पे का मतलब है पटना, बिहार की कैपिटल है पटना। फिर हम कवर करते हैं गूंगा, गू का मतलब गुजरात और गा का मतलब गांधीनगर, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर। और फिर आता है आगे का शब्द है अमर, अमर का मतलब होता है अमरावती, आधा, आधा का मतलब है आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो इस तरीके से ये ट्रिक आपको याद कर लेनी है कि मामू मियाँ राजा गोपी का बाप अमर आधा गूंगा है। और इसके ये सारे के सारे स्टेट और इनके नाम मैंने यहाँ पर आपको कवर समझा दिए अच्छे से कि यहाँ पर किसका मतलब क्या निकल रहा है। ठीक है, जैसे राजा में राजस्थान जयपुर आ रहा है, मियाँ में मिजोरम आइजोल आ रहा है। ठीक है, फिर हम थोड़ा आगे चलते हैं और तीसरी ट्रिक लेके आया हूं मैं यहाँ पर, हिमांशी उत्तर दे मध्य भाग का हरा चना कब पकेगा। क्या है? हिमांशी उत्तर दे, हिमांशी उत्तर दे मध्य भाग का हरा चना कब पकेगा। हिमांशी, ही का मतलब हिमाचल प्रदेश और सी का मतलब शिमला, हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला। फिर उत्तर दे, उत्तर, उत्तर का मतलब है उत्तराखंड, यहाँ पर ध्यान रखना है आपको स्पेशली, यहाँ पर उत्तर का मतलब है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। क्या है? उत्तराखंड। यहाँ पर आपको दोबारा से रिपीट कर लो, उत्तर दे, दे का मतलब है देहरादून और उत्तर का मतलब है उत्तराखंड, उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उसके बाद आता है मध्य भाग, मध्य का मतलब है मध्य प्रदेश और भाग का मतलब है भोपाल, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। फिर आता है हरा चना, हरा का मतलब है हरियाणा, चना का मतलब है चंडीगढ़, मतलब हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़। कब, अब आता है अगला शब्द कब। कब, कै का मतलब है कर्नाटक, बै का मतलब है बेंगलोर, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। फिर आता है पक्का, पै का मतलब है पश्चिमी बंगाल और का का मतलब है कोलकाता, पश्चिमी बंगाल की राजधानी कोलकाता। तो इस ट्रिक, जो तीसरी ट्रिक है उसको फिर से आप रिपीट कर लो, हिमांशी उत्तर दे मध्य भाग का हरा चना कब पकेगा। हिमांशी में दो शब्द हैं, हिमाचल प्रदेश शिमला, उत्तर दे में उत्तराखंड और देहरादून है, मध्य भाग में मध्य प्रदेश भोपाल है, हरा में हरियाणा है, चना में चंडीगढ़ है, कै में कर्नाटक है, बै में बेंगलोर है। पकेगा, पकेगा में पै का मतलब पश्चिमी बंगाल है और कै का मतलब कोलकाता है। ठीक है, तो ये तीसरी ट्रिक आपको अच्छे से याद हो गई होगी।
फिर हम कवर करते हैं इसकी लास्ट चौथी ट्रिक। पाँच मई को टीपू आग में तलहटी पर उड़ता भूसा छुर्रा, उड़ता भूसा छर्रा सिंह आदि को उल्टा करके झारा। झारा का मतलब होता है झाड़ना। क्या है? झाड़ना। तो मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं मेरे प्यारे साथियों, पांच मई को टीपू आग में तलहटी पर उड़ता भूसा छर्रा सींग आदि को उल्टा करके झारा। ठीक है, फिर से रिपीट कर लो चौथी ट्रिक को कि पांच मई को टीपू आग में तलहटी पर उड़ता भूसा छर्रा सींग आदि को उल्टा करके झारा। अब हम यहाँ पर एक एक शब्द को कवर करते हुए चलते हैं। सबसे पहले पांच, देखो पांच का मतलब पांच, पांच में प का मतलब है पंजाब और च का मतलब है चंडीगढ़। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़। मई, पांच मई, मैं का मतलब मणिपुर और ई का मतलब इम्फाल, मणिपुर की राजधानी इम्फाल। टीपू आग, टी, टी का मतलब है त्रिपुरा और आ का मतलब है अगरतला। टीपू त्रिपुरा, आग का मतलब है अगरतला, मतलब त्रिपुरा की राजधानी अगरतला। फिर आता है छर्रा, छह का मतलब छत्तीसगढ़, रा का मतलब रायपुर, छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर। फिर हम बात करते हैं उड़ता भूसा, उड़ता में उड़ीसा और भूसा में भोपाल, उड़ीसा की कैपिटल है भोपाल। फिर हम बात करते हैं सिंह, सी का मतलब है सिक्किम, ग का मतलब है गंगटोक, सिक्किम की राजधानी गंगटोक। फिर हम आगे बात करते हैं आदि, आ का मतलब है आसाम, दी का मतलब है दिसपुर, मतलब आसाम की राजधानी दिसपुर। फिर हम बात करते हैं तलहटी, तलहटी में तल का मतलब है तेलंगाना, हट्टी का मतलब है हैदराबाद। ठीक है, तलहटी में तल का मतलब तेलंगाना है और हट्टी का मतलब हैदराबाद है। झा रा, झा का मतलब झारखंड है, रा का मतलब रांची है। उल्टा, उ का मतलब उत्तर प्रदेश है, ल का मतलब लखनऊ है। ध्यान दे, जस्ट मैंने उत्तर दे, उत्तर दे ऊपर शब्द यूज किया था, वहां पर उत्तर का मतलब है उत्तराखंड, दे का मतलब है देहरादून, और यहाँ पर उल्टा उ का मतलब है उत्तर प्रदेश और ल का मतलब है लखनऊ। ठीक है, तो ये मैंने टोटल चार ट्रिक बताई आपको, जिनसे आपको बहुत अच्छे से भारत के राज्य और उनकी राजधानियां याद हो गई होंगी। फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूं चारों की चारों ट्रिकों को, बिल्कुल माइंड को शांत करके, दिमाग को चित करके आपको याद करना है। पहली ट्रिक है, जैसे ही कीर्ति आई और मेघा से नाक टच करवाई। जैसे जम्मू कश्मीर, श्रीनगर, जम्मू, कीर्ति, की का मतलब केरल, ती का मतलब तिरुवनंतपुरम, आई, आ का मतलब अरुणाचल प्रदेश और ई का मतलब ईटानगर, मेघा से, मेघा का मतलब मेघालय, से का मतलब शिलांग, नाक, नाक का मतलब नागालैंड, क्या का मतलब कोहिम, टच, ट का मतलब तमिलनाडु, च का मतलब चेन्नई। फिर हम आगे बात करते हैं दूसरी ट्रिक, मामू मियाँ राजा गोपी, गोपी का बाप अमर आधा गूँगा है। मामू मियाँ राजा गोपी का बाप अमर आधा गूँगा है। मामू, माँ का मतलब महाराष्ट्र, मू का मतलब मुंबई, मी का मतलब मी आ, मी का मतलब मिजोरम, आ का मतलब आइजोल, राजा, रा का मतलब राजस्थान, जा का मतलब जयपुर, गोपी, गो का मतलब गोवा, पी का मतलब पणजी, का बाप, बा का मतलब बिहार, पे का मतलब पटना, अमर, अमर का मतलब है अमरावती और आधा का मतलब है आंध्र प्रदेश, गूँगा, गू का मतलब गुजरात और गा का मतलब गांधीनगर। फिर हम आगे बात करते हैं हिमांशी उत्तर दे मध्य भाग का हरा चना कब पकेगा। हिमांशी हिमाचल प्रदेश शिमला, उत्तर दे उत्तराखंड देहरादून, मध्य भाग मध्य प्रदेश भोपाल का हरा हरियाणा चना चंडीगढ़ कब, कै का मतलब कर्नाटक, बै का मतलब बेंगलुरु, पकेगा पै का मतलब पश्चिमी बंगाल और क्या का मतलब कोलकाता। फिर हम आगे बात करते हैं पाँच मई को टीपू आग में तलहटी पर उड़ता भूसा छर्रा सिंह आदि को उल्टा करके झारा। पाँच, पा का मतलब पंजाब, च का मतलब चंडीगढ़, मई, मैं का मतलब मणिपुर, ई का मतलब इम्फाल, टीपू त्रिपुरा, आग अगरतला, तलहटी तेलंगाना, हटी हैदराबाद, पर उड़ता उड़ता उड़ का मतलब उड़ीसा, भूसा भू का मतलब भोपाल, छर्रा छह का मतलब छत्तीसगढ़, रा का मतलब राव रायपुर, सिंह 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 का मतलब सिक्किम, ग का मतलब गंगटोक, आदि आ का मतलब आसाम, दी का मतलब दिसपुर, उल्टा ऊ का मतलब उत्तर प्रदेश, ल का मतलब लखनऊ, करके झारा झारा झा का मतलब झारखंड, रा का मतलब रांची। तो इस तरीके से ये सारा का सारा आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। भारत के जितने भी राज्य हैं और उनकी जितनी भी राजधानी हैं, जो जो राजधानी है वो सारी की सारी आपको बहुत अच्छे से याद हो गई होंगे। अब आप किसी भी हाल में यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होने वाले हैं।
कैसा लगा ये वीडियो कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताना प्लीज़। वीडियो अच्छा लगा हो, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर करो। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। इसके अलावा आप चाहते हो किसी टॉपिक पर जो आपको कंफ्यूज करता है, जिसमें आपके क्वेश्चन गलत होते हैं और वहाँ से आप चाहते हो कि वहाँ पर मैं कोई बहुत शानदार वाली ट्रिक बनाऊँ जिससे कि आप कभी इन फ्यूचर कंफ्यूज ना हो, तो प्लीज़ कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks, bye मेरे प्यारे साथियों।